गदिनो मद्यप्रदेश के दुर्ख जिले में दो सिंधी यूकों को पुलिस के द्वारा हतकड़ी बाद कर शेहर भर में घुमाये जाने के विरोध में सिंधी काउंसिल आफ इंडिया के अध्यक्ष गौरो खटर ने पत्रकार वारता के माध्यम से इसकी निंदा की है उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि दोनों लोगों को हतकड़ी पहना कर रसी बाद कर सड़कों पर घुमाये गया ये सिंधी समाज कभी बरदास नहीं करेगा इस संदर में आगे उन्होंने कहा पीन दिन पूर्वत, 36 गण राज्य में, जिला दुर्ग, हमारे दो संदी बच्चों के साथ एक छोटे से विवात को ऐसा तूल दिया और हमारे संदी समाज के बच्चों को गिरफतार कर रोड पे हथकाड़ी पहनवा, प्रशाशन के माध्यम से रसी बंधवा कर ऐसे घुमवाया लगा ऐसा कि वहा आतंगवादी आप राधी है और पत्रकार बंधू ने यहां तक कह दिया हम लोग के संदी समाज को बकाइद अखबार में चाप दिया कि हम संदी समाज आतंगवादी आपके पकिस्तानी तालीबानी हैं और अभैद रूप से यहां भारत में रह रहे हैं इसकी इस शब्द वाली का हम सब संदी समाज पूरे भारत देश के खोर निंदा करते हैं उनके शब्दा वली की और उन्हें कहते हैं कि यह कहने से पहले उन्हें जान लेना चाहिए वह किसके बारे में बात कर रहे हैं एक संदी एक अमात्र ऐसी कौम है कि बिना रक्षण के आज भी वह अपने महनत के दम पे जी रही है और हम सब को इस बात का गर्व है बहुत अफसोस की बात है कि लोग ये जब कहते हैं कि हम सब पाकिस्तानी हैं अरे भाई मैं उन सब से आप के माध्यम से प्रश्ण पूछा चाता हूँ हम पाकिस्तानी हुए कैसे जब ये 47 में हिंदॄल का विभाजन हुआ तब सिंध वहा गया सिंध तो पहले हिंदूस्तान में है था तब तो पाकिस्तान का नाम निशान नहीं था और आज आप कहते हो के पाकिस्तानी हैं ऐसा कहके वह संधी समाज के एक एक प्राणी का उन्होंने उसकी भावनाओं को खेश पहुचाने का काम किया है मैं पूरा संधी समाज उस चीज की घोर निंदा करते हैं और उन्हें एक बार पूर्ण मैं निवेदन करता हूं वह किसी के बारे मैं कहने से पहले एक बार उनके समाज और उनका इतिहाद जानने